रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम उन राशि वालों की बात करने वाली हैं जिनका भाग्य 2020 से 2040 तक सातवें आसमान पर रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि हमारे जीवन में होने वाली घटनाओं का मुख्य कारण ग्रहों की चाल होता है और इसी ग्रहों के चाल के कारण हम अपने जीवन में सुख दुख और हानि लाभ का सामना करते हैं। ज्योतिष के ज्ञाताओं की माने तो ग्रहों की चाल के कारण ऐसे संयोग बन रहे हैं कि साल 2020 से साल 2040 तक, यानी कि अगले 20 सालों तक कुछ राशि वालों का अब भाग्य चमकने वाला है। इन राशि वालों के ऊपर भगवान भोलेनाथ की कृपा हो रही है। इन राशि वालों का भाग्य अब सातवें आसमान पर होगा। इन राशि वालों को अपने जीवन में बहुत बड़ी सफलता मिलने वाली है। इनकी कुंडली में 50 सालों के बाद राजयोग बन रहा है। इन राशियों के लोगों के जीवन में खुशनुमा माहौल बनेगा। इस दौरान कोई नया काम आप शुरू कर सकेंगे। अगर आप लोग आय में वृद्धि के स्रोत खोज रहे हैं तो सुरक्षित आर्थिक परियोजनाओं में आप निवेश करें। जो व्यक्ति प्रेम प्रसंग में है, उनको अपने प्रेम संबंधी मामलों में सफलता प्राप्त होगी। आप लोगों की किस्मत अब भोलेनाथ चमकाने वाली हैं। आप लोगों को माता-पिता का सबसे ज़्यादा सहयोग मिलेगा। कोई नया काम भी आप लोग शुरू कर सकती हैं। आप लोग अपने कार्य क्षेत्र में सफलता की ओर लगातार आगे बढ़ते रहेंगे। जीवन साथी का आप लोगों को पूरा पूरा साथ मिलेगा। समाज में आप लोगों की प्रशंसा की जाएगी। आपके जीवन की सभी परेशानियां अब खत्म होने वाली हैं। इन राशि वालों का आने वाला समय बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। इस समय के दौरान आप लोगों को कई सारे बड़े लाभ होंगे। लंबी दूरी की यात्रा पर आप लोग जा सकते हो, जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। जीवन साथी के साथ आप लोग अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। आप लोगों का आने वाला समय बहुत ही ज़्यादा उत्तम रहने वाला है। माता और पिता का आशीर्वाद आप लोगों को प्राप्त होगा। इस महासंयोग का बड़ा लाभ इन राशि वालों को प्राप्त होगा, जिससे कि भविष्य में ये लोग तरक्की करते हुए नजर आएंगे। आप लोगों का समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। दोस्तों, चलिए अब आपको हम बताते हैं कि आखिर ये राशियां कौन सी हैं।
दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे पहला नाम मेष राशि वालों का आता है। बता दें कि सरकारी कामकाज या कोर्ट कचहरी के मामलों से आपको अब छुटकारा मिल सकता है। संतान के करियर को लेकर आपकी अब चिंता समाप्त होगी। आपको कार्य क्षेत्र में सुखद अनुभव प्राप्त होगा। पुरानी संपत्ति में चल रहे वाद विवाद आपके अब खत्म होंगे। आपका निजी जीवन काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहेगा। घर परिवार में आपकी शांति बनी रहेगी। आपकी आमदनी में भी वृद्धि होगी और सेहत भी आपकी अच्छी रहेगी। आप लोगों के प्रेम संबंधों में मजबूती आ सकती है। आपका पराक्रम और आत्मविश्वास बढ़ेगा। आने वाला समय आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ रहने वाला है। दोस्तों, अगली राशि है मिथुन राशि। बता दें कि आप लोगों को अपनी कड़ी मेहनत का परिणाम बहुत ही जल्द मिलने वाला है। सभी परिणाम आपके कार्यक्षेत्र के पक्ष में होंगे। आपके कार्यक्षेत्र में आपका प्रभाव रहेगा। आप लोग सभी क्षेत्रों में सफलता को प्राप्त करोगे। आप लोगों की व्यावसायिक समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। आप लोग सिर्फ और सिर्फ अपनी वाणी पर संयम रखें और अपने गुस्से पर काबू रखें। आपको भोलेनाथ की कृपा से कई सारे नए नए अवसर हाथ लग सकते हैं। किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति से आपको मार्गदर्शन प्राप्त होगा। कार्यक्षेत्र में भी लगातार आपको सुधार देखने को मिलेगा। दोस्तों, अगली राशि है कन्या राशि। बता दें कि इस समय आप किसी अच्छे क्षेत्र में निवेश कर सकते हैं, जिससे कि आर्थिक लाभ के लिए अच्छा अवसर आपको प्राप्त हो सके। धन लाभ प्राप्ति के अच्छे अवसर आपको प्राप्त होंगे। निवेश की दृष्टि से भी यह समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, इसलिए अपने अनुभव के अनुसार ही आप निवेश का नज़रिया बना सकती हैं। इस समय में आर्थिक लाभ के अच्छे अवसर आपको प्राप्त होंगे। समय और परिस्थितियों के अनुसार कार्य करने का आप प्रयास करें। अपने धन की रक्षा स्वयं करें तथा कामकाज के प्रति आप लोग जागरूक रहें। दोस्तों, बता दें कि अगली राशि है मकर राशि। बता दें कि आने वाला समय आप लोगों के लिए बेहद खास रहने वाला है। पैसों की स्थिति पर विचार आप ज़रूर करें। पैसों से जुड़ी हर स्थिति पर आप लोग पूरा पूरा ध्यान दें। इस दौरान आपके सभी फैसले सही साबित होंगे। आपके पारिवारिक जीवन में खुशियां बढ़ेंगी। आपको जीवन साथी से अच्छी सलाह मिलने के भी योग बन रहे हैं। आप लोगों को अपने माता-पिता का पूरा समर्थन और सहयोग प्राप्त होगा। अपने बच्चों के साथ अधिक समय बिताने और आराम करने से आपको सहायता मिलेगी। इस दौरान आप अपने जीवन की बाकी चीज़ों का आनंद लेने के लिए आप अपने आप को एक सही स्थिति में पा सकती हो और निजी और कामकाजी जीवन में कुछ अच्छे बदलाव होने के संकेत भी आपको मिल सकती हैं। दोस्तों, अगली राशि है तुला राशि।
बता दें कि करियर में आगे बढ़ने के आपको इस दौरान कई सारे मौके मिलेंगे। भावनात्मक परेशानी आप लोगों की खत्म हो जाएगी। आपकी कुंडली में भारी वित्तीय धन लाभ हो रहा है। आपके कार्य क्षेत्र में आपके कार्य की सराहना होगी। इस बार आपकी नौकरी से जुड़ी सभी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। आपको करियर में आगे बढ़ने के लिए कई सारे मौके मिलेंगे। आप लोग अपने जीवन में अधिक प्रगति करते हुए दिखाई देने वाले हैं। आपके प्रत्येक कार्य आसानी से पूरे हो जाएंगे। आपके सभी बिगड़े हुए कार्य तेजी से बनेंगे। इस दौरान आप शेयर बाजार में भी निवेश कर सकते हैं, जिसमें आपको अधिक फायदा हो सकता है। इस दौरान पति पत्नी के बीच अच्छे संबंध स्थापित होंगे। आपका विवाहित जीवन आनंदित रहेगा। दोस्तों, अगली राशि है वृषभ राशि। बता दें कि ये बदलाव आपके जीवन में महत्वपूर्ण हो सकते हैं। अगर आप कहीं पर नौकरी करती हैं तो आपको इस दौरान प्रमोशन अवश्य मिल सकता है। यहाँ तक कि कोई ऐसी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी आपको सौंपी जा सकती है जिसे करने के बाद आपकी हर जगह प्रशंसा होगी। आप लोगों के आने वाले दिनों में प्रशासनिक कार्य बन सकती हैं। आप लोग हर किसी की उम्मीदों में खरे उतरेंगे। आपके बौद्धिकता और आत्मविश्वास को बल मिलेगा। दोस्तों, अगली राशि है वृश्चिक राशि। इन राशि वाले लोगों को अपनी मेहनत का पूरा पूरा लाभ मिलने वाला है। आप लोगों की लव लाइफ रोमांटिक रहेगी। अविवाहित लोगों को विदेश से विवाह का रिश्ता आ सकता है। आपका लव पार्टनर आपकी किसी बात से नाराज़ भी हो सकता है। आपकी नई लव स्टोरी भी शुरू हो सकती है। इस दौरान आपकी आमदनी बढ़ेगी और खर्चे घटेंगे। आपकी लाइफ में प्रेम की शुरुआत हो सकती है। आप अपने लव पार्टनर के साथ किसी धार्मिक स्थल पर घूमने जा सकती हैं। आपकी आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी। आप लोगों को सभी कार्यों में सफलता अवश्य मिलेगी। दोस्तों, अगली राशि है कुंभ राशि। बता दें कि आप लोगों को अचानक धन लाभ के प्रबल योग नजर आ रहे हैं। शनिदेव आपके राशि के स्वामी हैं, इसलिए आने वाले समय में शनिदेव ही आपका हर काम बना देंगे। आने वाले समय में शनिदेव और भोलेनाथ मिलकर आपका हर काम बनाने वाले हैं। छात्रों को प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता हासिल होगी। नौकरी के क्षेत्र में किए गए प्रयास आपके सफल होंगे। यदि कई समय से आप लोगों को नौकरी हाथ नहीं लग पा रही है, यदि हर बार आप इंटरव्यू में फेल हो रहे हैं, तो आप हर शनिवार भगवान शनिदेव जी के आगे सरसों के तेल का दीपक ज़रूर जलाएं और सोमवार का व्रत करें। और यदि आमने सामने आपके कोई शनिदेव मंदिर नहीं है तो फिर आप पीपल के पेड़ के नीचे भी ये दीपक जला सकती हैं। बता दें कि आने वाले दिनों में काम के सिलसिले में आप किसी यात्रा पर जा सकती हैं, जो कि आपके लिए लाभदायक रहने वाली है। इस महीने के आखिरी दिनों में आप अपना समय दोस्तों के साथ अच्छा व्यतीत करेंगे। नौकरी के क्षेत्र में आप लोगों को तरक्की हासिल होगी। उच्च अधिकारियों का आपको सहयोग मिलेगा। जो लोग अभी तक अविवाहित हैं और जिनका विवाह नहीं हो पा रहा है, वह लोग शनिवार के दिन हनुमान जी को सिंदूर अर्पित करें। इससे आपका विवाह शीघ्र ही हो जाएगा। महादेव की कृपा से अब आपके जीवन की सभी मुश्किलों का अंत हो जाएगा। इसके साथ ही आपका स्वास्थ्य भी एकदम अच्छा रहेगा। कुल मिलाकर आने वाला समय आपके लिए बेहतरीन रहने वाला है। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय भोलेनाथ अवश्य लिखें और भोलेनाथ की कृपा पाने के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और जितना हो सके इसे अपने व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर कर दें।